प्रेम सनातन। जय मां मातंगी। कौवा बनाएगा करोड़पति। जी हां, सुनकर आश्चर्य भी लगा होगा और चौंके भी होंगे कि कौवा कैसे किसी व्यक्ति को करोड़पति बना सकता है। लेकिन आज हम आपको कौवा मंत्र के तहत एक इतना विलक्षण मंत्र बताने जा रहे हैं कि अगर उसे आप कर लेते हैं तो कौवा आपको करोड़पति बना देगा। रातों रात सम्मोहन आ जाएगा आपके अंदर और जो चाहेंगे वो हासिल कर सकते हैं। बेहद महत्वपूर्ण कार्यक्रम है ये, इसलिए इसको बढ़ा करके न देखें, पूरा कार्यक्रम जरूर देखें, क्योंकि इसमें पूरी तरीके से आज हम वो मंत्र बताएंगे, पूजन विधि बताएंगे और कैसे क्या बनाया जाएगा वो भी इसी कार्यक्रम में बताया जाएगा। तो पूरा ये एपिसोड का एक एक सेकंड आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, आप इसे अंत तक देखिएगा। बहुत आसान प्रयोग इसमें बताया गया है, एक छोटा सा मंत्र और एक छोटा सा प्रयोग। फिर देखिए चमत्कार कि कौवा कैसे करता है करोड़पति। हम अपनी बात शुरू करें उससे पहले एक निवेदन कि अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन का बटन जरूर दबा दें, लाइक करें और कमेंट बॉक्स में जाकर जय मां मातंगी जरूर लिखें। कौवे का नाम आते ही लोग चौंक जाते हैं, बुरा सा मुंह बना देते हैं और आमतौर पर धारणा यह बन गई है कि कौवा अपशकुन का सूचक है, लेकिन ऐसा है नहीं। कौवा अपशकुन का सूचक नहीं है, क्योंकि कौवा प्रिय है। कौवा काकभुसुंडी के रूप में भी रह चुके हैं और कौवा शनि देव का वाहन भी है। कौवा पितरों को भी जोड़ता है, क्योंकि श्राद्ध और पितृ पक्ष के समय सबसे पहली रोटी कौवे को ही खिलाई जाती है और ऐसा माना जाता है कि अगर हम कौवे को खिला रहे हैं तो पितरों को भी हम तृप्त कर रहे हैं। इसलिए कौवा न अपशकुन का सूचक है और न ही अशुभता का सूचक माना गया है। हां, यह जरूर है कि तंत्र शास्त्र में कौवे से जुड़े हुए तमाम मंत्र हैं और ऐसे ऐसे दुर्लभ और विलक्षण प्रयोग बताए गए हैं जिसके करने से आदमी मनोवांछित कामनाएं पूर्ण कर सकता है। आज ऐसे ही कौवे के पंख से जुड़ा हुआ एक ऐसा विलक्षण मंत्र आपको बताने जा रहे हैं कि अगर यह विधान आप कर लेते हैं तो फिर आपके पास पैसे की कमी नहीं रहेगी।
चारों तरफ से पैसा बढ़ेगा और जिधर भी पैसे के लिए आप हाथ बढ़ाएंगे उधर पैसा ही आएगा। यह तंत्र शास्त्र का दावा है। तंत्र शास्त्र में एक मंत्र का प्रयोग किया गया है और मंत्र में कौवे के पंख का प्रयोग किया गया है। उस कौवे के पंख को ही अभिमंत्रित करना होता है और उसके बाद फिर शुरू होता है चमत्कार। आज हम आपको पूरी पूरी विधि बताएंगे कि कैसे कौवे के पंख को आपको लाना है और क्या-क्या करना है और कैसे उसे जागृत करना है और फिर कैसे वो आपके साथ चमत्कार करना शुरू होगा। तो इस कार्यक्रम को बहुत ध्यान से सुनना शुरू करिएगा। हम अपनी बात को शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको कौवे का एक पंख लाना होगा। कौवे का एक पंख लाने के बाद, हाँ एक बात ध्यान रखिएगा, कौवे का जो पंख आप लाएंगे वो पूरी तरह काला होना चाहिए। जी हाँ, काले कौवे का काला पंख लेकर के आप आइए, फिर उसे धो लीजिए। धोने के बाद गंगा जल से भी उसे धो लें। उसके बाद उस पर आप दीप, धूप, अगरबत्ती जलाएं। संभव हो तो लोबान भी जला सकते हैं। फिर आप एक आक का पत्ता लीजिए। आक के सूखे पत्ते पर कौवे के उस पंख को रख दें और कौवे के उस पंख को रखने के बाद मन ही मन आप कामना शुरू कहना शुरू करें जो आप चाहते हैं। पंख को रखने के बाद आपको एक मंत्र से इसे अभिमंत्रित करना पड़ेगा। मंत्र हम कार्यक्रम के बाद में बताएंगे, शुरुआत में हम आपको पूरा विधान बता देते हैं और सबसे आखिर में बताएंगे कि कौन सा वो मंत्र है जिसे आपको पढ़ना होगा। मंत्र पढ़ने के बाद मंत्र आपको 108 बार पढ़ना होगा। 108 बार मंत्र, जब भी मंत्र पूरा करें, मंत्र पूरा करने के बाद कौवे के पंख पर फूंक मार दें, फिर मंत्र पढ़ें, फिर कौवे के पंख पर फूंक मार दें, फिर मंत्र पढ़ें और फिर कौवे के पंख पर फूंक मार दें। इस प्रकार से 108 बार आपको मंत्र पढ़ना है और 108 बार फूंक मारनी है आपको उस पंख पर। इससे मंत्र कौवे का पंख आपका अभिमंत्रित हो जाएगा। कौवे के पंख को फिर वहीं किसी चीज में रख करके या ढाक के पत्ते पे ही कौवे के पंख को जला दीजिएगा। कौवे का पंख जलने के बाद उसकी एक भस्म यानी राख तैयार हो जाएगी। उस राख को आप तांबा, कांसा या चांदी की कटोरी में रख दीजिएगा। ध्यान रखिएगा, कौवे के पंख की जली हुई भस्म को आप केवल तांबा, कांसा या चांदी की कटोरी का प्रयोग करना है। एल्युमिनियम, स्टील या लोहे का प्रयोग नहीं करेंगे। आपको करना है केवल तांबा, कांसा और चांदी। उसमें रखने के बाद जो मंत्र हम पहले आप पढ़े थे उसी मंत्र को दोबारा फिर आप पढ़ेंगे 108 बार। और 108 बार पढ़ने के बाद उस भभूत में भी आप फूकेंगे, वैसे ही फूकेंगे। फिर आप उसको अपने पूजा स्थान के ऊपर रख दीजिए। इसके बाद सात दिन तक लगातार आपको यही मंत्र पढ़ना होगा 108 बार, और 108 बार उस भस्म के ऊपर आपको फूकना होगा। सात दिन तक लगातार जब आप उस भस्म पर इस मंत्र को पढ़कर फूकते रहेंगे तो वो पंख अपने आप में जागृत हो जाएगा, अभिमंत्रित हो जाएगा। इसके बाद उस सातवें दिन आप उस भस्म को धूप दिखा दें। धूप मतलब अगरबत्ती, लोबान या किसी प्रकार की धूपा दें, उसको धूप दिखा दें। अब ये आपका भस्म तैयार हो गई। इसके बाद नियमित रूप से आप इस भस्म का अपने माथे पर तिलक करना शुरू कर दीजिए। जैसे ही इस भस्म का तिलक माथे पर करके आप घर से निकलेंगे, आपके सारे काम बनने शुरू हो जाएंगे। धन के जिस मामले में भी आप हाथ डालेंगे वहां आपको अपार धन मिलना शुरू हो जाएगा। ये अपने आप में वशीकरण भी का भी काम करेगा और जो भी सामने व्यक्ति होगा वो आपसे प्रभावित हो जाएगा, यानी आपके बस में हो जाएगा। इस तिलक को आपको नियमित करना है। चंद दिनों में ही आपकी दरिद्रता, आर्थिक तंगी दूर होगी और कहां से धन आ गया आप इसे जान नहीं पाएंगे। हाँ, अब हम आपको बता रहे हैं कि वो मंत्र जिसे आप, जिस मंत्र से इस भस्म को, पहले पंख को और बाद में भस्म को आपको जागृत करना होगा। हम मंत्र पढ़ रहे हैं, ध्यान से सुनिएगा। ओम काकभुसंडी नमः सर्वजन मोहय मोहय वशय वशय कुरु कुरु स्वाहा। ओम काकभुसंडी नमः सर्वजन मोहय मोहय वशय वशय कुरु कुरु स्वाहा। ओम काकभुसंडी नमः सर्वजन मोहय मोहय वशय वशय कुरु कुरु स्वाहा।
ओम काकभूषण्डे नमः। सर्वजन मोहय मोहय वशय वशय कुरु कुरु स्वाहा। इस मंत्र को सबसे पहले जब आप पंख लेकर के आएंगे, धो के रखेंगे, तो उस 108 बार फूकेंगे। 108 बार इस मंत्र को पढ़कर फूंक मारकर आप पहले उस पंख को जागृत करेंगे और पंख को जलाकर जब आप उसकी भस्म बना लेंगे तो उसकी भस्म पर भी 108 बार इसी मंत्र को पढ़ करके 108 बार उसके ऊपर फूंक मारनी है और फिर 7 दिनों तक लगातार इसी मंत्र को आप 108 बार रोज पढ़ करके उसी भस्म पर फूंक मारेंगे। इससे वह भस्म जागृत हो जाएगी, अभिमंत्रित हो जाएगी। उसे अपने माथे पर लगाना शुरू करिए और चमत्कार देखिए, मां मातंगी कृपा से, मां लक्ष्मी की असीम अनुकंपा से आप पर धन की वर्षा होगी। धन के नए नए आयाम खुलेंगे, नए नए रास्ते खुलेंगे। धन कहां से आ रहा आप जान नहीं पाएंगे और धन आपके पास आता चला जाएगा। यानी दुर्दिन दूर करने का ये सबसे अच्छा मंत्र बताया गया है। गरीबी और भुखमरी खत्म करने का यह बहुत अच्छा मंत्र बताया गया है। और सर्वजन वशम कराए, यानी सबको वश में करने का यह अद्भुत प्रयोग है। इसका तिलक भस्म बनाइए, तिलक लगाइए और देखिए कि कैसे कौवा बनाएगा करोड़पति।